शहर में पिछले कुछ दिनों से बड़ी मात्रा में रेत माफिया के मामले जोर पकड़ रहे हैं, जिसके चलते जिलाधिकारी एवं उप विभागीय अधिकारी के निर्देश से एवं पुलिस प्रशासन और साथ ही राजस्व विभाग के सहयोग से अवैध रेत खनन के खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसके विषय में जानकारी दी nagpur शहर के तहसीलदार तथा तालुका दंडाधिकारी संतोष खांडरे ने।
पिछले कुछ दिनों से शहर के रेत घाटों से बड़ी मात्रा में अवैध खनन की जानकारी सामने आ रही थी, जिसके चलते मामले की गंभीरता को समझते हुए nagpur जिलाधिकारी एवं उप विभागीय अधिकारी के निर्देश अनुसार तहसीलदार द्वारा तहसील कार्यालय के तलाटी संबंधित अधिकारी एवं पुलिस विभाग की सहायता से विभिन्न पथक बनाकर कार्रवाई की गई, जहां एक महीने के भीतर लगभग 17 अवैध ट्रक पर कार्रवाई कर कुल 107 ब्रास रेत बरामद की गई है, जिसके नीलामी द्वारा कुल चार लाख बयालीस हजार एक सौ पचास रुपए का राजस्व प्राप्त किया गया है, जहां कुल 9 वाहनों पर गुना दर्ज कर एक वाहन चालक पर मकोका अंतर्गत अपराध दर्ज किया गया है। इस समय जानकारी देते हुए nagpur शहर के तहसीलदार तथा तालुका दंडाधिकारी संतोष खांडरे ने बताया कि पिछले कुछ महीनों से विदर्भ के कई जिलों के रेती घाट बंद होने से nagpur, भंडारा, गोंदिया आदि जिलों से ट्रकों की आवाजाही शुरू है, जिसके परिणाम स्वरूप अवैध खनन के भी मामले सामने आ रहे हैं, जिसके चलते जिलाधिकारी के निर्देश पर यह कार्रवाई की गई। जहां लिप्त आरोपियों ने अदालत का दरवाजा भी खटखटाया है, किंतु न्यायालय में न्याय एवं सच्चाई का पक्ष यकीनन सक्षम रहेगा, ऐसा विश्वास उन्होंने जताया है। साथ ही उन्होंने सभी रेत व्यापारी और बिल्डर से कानूनी रूप से कार्य करने की अपील की है।
हमको इतना ही उसमें अ, सूचना है कि कृपया लीगल तरीके से वाहन अ, की रेती का अ, आप उपयोग करें, लीगल तरीके से रेती लाए। आप संबंधित टीपी जब आपका ड्राइवर अ, शहर में रेती लाता है तो उसने वो रेती की टीपी अपने साथ रखने को ना, बहुतांश प्रकार में और टीपी मालक के पास रहती है, ड्राइवर के पास रहती है। जब हमारा पथक जाता है तो वो बोलता है कि टीपी मालक की तरफ है, उससे वाद विवाद बढ़ जाते हैं। तो कृपया वाहतूक करते समय टीपी वो वाहन चालक के पास रहना बहुत ज़रूरी है। कृ-, कोई भी अवैध तरीके का साठा मत कीजिए, उसकी परमिशन लीजिए। और उसके अलावा जो कुछ भी, आ, शहर में बांधकाम जो व्यावसायिक बिल्डर है तो उनको भी रॉयल्टी निकालना ज़रूरी है। तो मैं ये भी आ, अपील करता हूँ सभी बांधकाम व्यावसायिकों को, कृपया शासन के दिशा निर्देश के अनुसार आप जो बांधकाम कर रहे हैं, आप जो बिल-, बिल्डर लोग हैं, तो आपने, आ, शासन के परिपत्रक अनुसार आपने भी रॉयल्टी सभी ने लेने को होना और जो कुछ रॉयल्टी का परिणाम है वो हिसाब से परवानगी तहसीलदार, एसडीओ सर और जिला माइनिंग अधिकारी की तरफ से आपने लेने को होना। इतना ही मेरी अपील है।
कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।